इंडिया का जो most selling laptop brand है वो है HP और आज के वीडियो में हम सिर्फ HP laptops की ही बात करेंगे अब जो price point हमने त्यांकिया इस वीडियो के लिए वो है 30,000 रुपीस to 70,000 रुपीस इसके बीच में आपको अगर laptop लेना है तो राइट वीडियो पर लैंड हुआ है वैस आज के डेट में हर एक price point पे आपको पहुत सारे options देगने मिल जाते हैं बट HP उस सब brand में से stand out करता है अपने trust के वज़े से जो इतने साल में उसने build किया है at the same time इनकी जो after sale service है वो भी काफी अच्छी है और आपको जगे जगे पे service centers इनके मिल जाते हैं यही रीजन है लोग आज भी HP बहुत जाधा खरीदते हैं अब जाधा बाते ना करते हैं सीधे पहले laptop की ओर चलते हैं 30,000 के price point पे जिने भी laptop खरीदना है guys HP 14S खरीद सकते हो i3 11 generation का processor है इसमें RGB RAM के साथ आता है DDR4 RAM है यह expand कर सकते हो future में जो भी student हो या फिस school purpose के लिए laptop धून रहे हो तो यह laptop आपका काम कर सकता है even office purpose के लिए भी यह laptop well suited है अब यह जो laptop है यह 14 इंच स्क्रीन साइज में आता है इसलिए carry करने में कोई भी रिक्कत नहीं है lightweight laptop है और इसमें MS Office pre install आता है lifetime validity के साथ इसका जो display वो भी अच्छे quality का दिया गया है 250 nits की brightness है Intel की UHD graphics देखने मिलता है और 4-5 गंटे का battery backup आप expect कर सकते हो इस laptop से अब यह वीडियो में हम सारे specification cover इसलिए नहीं कर रहे है क्योंकि गाइस बहुत सारे laptop है अगर हर एक laptop के वारों में विस्तार में कहते है तो बहुत बड़ा वीडियो बन जाएगा इस वज़े से एक overview दे रहे हैं कि यह laptop इस price point पे best है तो यह जो laptop है HP 14S 32,000 रुपीज तक आपको अगर देखने मिले तो खरीद सकते हो इस पे card offer भी apply कर देना गाईस तो 1500 का extra additional discount आपको देखने मिल जाएगा अब लिष्ट का जो second laptop है यह गाईस हाली में ही launch हुआ है जिने भी latest processor के साथ laptop खरीदना है उनके लिए है 35,000 price point पे यह आराम से देखने मिल जाता है इसका नाम है HP 15S इसमें आपको Ryzen 3 7320U processor दिया गया है 7000 series का processor है Ryzen का काफी अच्छा है price point के इसाफ से at the same time 8GB RAM दी गई है वो भी latest DDR5 RAM है इसे आप further expand नहीं कर सकते है guys soldered RAM के साथ आता है यह laptop 512GB की Gen 3 SSD है 15.6 inches के display size के साथ आता है यह और anti-glare panel है यह full HD resolution feature करता है MS Office lifetime validity के साथ आता है AMD Radon की graphics देखने मिल जाते हैं और इस laptop पा भी battery backup अच्छा घास है सारे ports देखने मिल जाते हैं laptop में guys कोई भी purpose के लिए laptop खरीदना चाहते हो या फिर आपको थोड़े से heavy software run करने कोडिंग करनी है तो यह processor well suited है थोड़ा सा budget expand कर लो 30,000 से under 35,000 आसानी से मिल जाता है अब 40,000 रुपीज की बात करते हैं इस price point पे again HP 15S खरीज सकते हो one of the most selling laptop में से एक है RGB की DDR4 RAM देखने मिलती है expand कर सकते हो future में 512GB की SSD है इसे भी expand कर सकते हो Intel की UHD graphics है MS Office lifetime validity के साथ आता है सारे ports present है perfect laptop है जो भी guys laptop दोन रहे हो क्योंकि इसका battery backup भी खाफी अच्छा है 6-7 घंटे आराम से deliver कर देता है 40,000 में आपको अगर यह laptop देखने मिले तो one of the best laptop होगा जो आप buy कर सकते हो अब जिने भी सबसे latest laptop ही खरीदना है 13 generation का उनके लिए भी laptop बताता हो at 45,000 price point guys HP 15S का नाम है यहाँ पर आपको जो processor देखने मिलता है वो है i3-1315U i3-1215U का successor है यह 3-4,000 का difference होता है इन laptop के prices में बट definitely worth होगे जो भी आप extra spend करोगे 6 और 8 थ्रेट का यह processor है 8GB की DDR4 RAM है एक्सपांड कर सकते हो future में 512GB की SSD है यह भी expandable है 15.6 inches का सेम SVA panel देखने मिलता है अच्छा laptop है जिनने भी 13th generation का laptop खरीदना है खरीद सकते हो अब 50,000 price point पे एक laptop बताता हूँ यह भी अपने price point का सबसे best selling laptop है नाम अगेन HP 15S का i5-1235U series का processor दिया गया है 8GB की RAM है 8GB और expand कर सकते हो 15GB के SSD है यह भी expandable है अब लिस्ट का अगला laptop है इसी का successor है अभी अबने जो processor देखा वो था i5-1235U इसी का successor i5-1335U बताता हूँ अगेन laptop का नाम है HP laptop 15 processor i5-1335U 10 score 12-3 यह processor फीचर करता है तो performance उस लेवल की यह deliver कर देता है RGB की DDR4 RAM है expand कर सकते हो future में 512GB के SSD यह भी expandable है 15.6 inches का TN panel दिया गया यह एक चीज़ मुझे concern लगी क्योंकि 60,000 के price point पे आप laptop खरीद रहे हो और TN panel के साथ आ रहा है सो डोंट वरी एक alternate option भी बताऊंगा वह आप खरीद सकते है उसमें IPS panel देखने मिलता है पर इसमें processor काफी अच्छा है इस वज़े से इसे cover किया है गाईस MS Office देखने मिल जाता है lifetime validity के साथ fast charging support करता है और 5-6 गंटे का battery backup पर यह deliver करता है अब जिनने भी गाईस IPS panel के साथ laptop खरीदना है तो आप HP Pavilion 15 खरीद सकते हो i5 1240 P processor के साथ यह laptop काफी अच्छा है इसमें display up to date देखने मिलता है HP की Pavilion series है तो display definitely IPS panel की देखने मिलता है तो आपको अगर latest processor नहीं चीए 13 generation का तो यह सबसे best option होगा काफी अच्छा laptop है यह अगर आपको around 62,000 देखने मिले तो best option है अब एक gaming laptop लाश्ट में बताना चाहूंगा जो under 70,000 आपको definitely देखने मिल जाएगा HP Victus Gaming इसका नाम है अब HP Victus में आपको बहुत सारे combinations देखने मिल जाएंगे i5 12450 H processor में RTX 250 के साथ एक laptop देखने मिल जाता है वो laptop guys खरीद सकते हो अगर अच्छे price point पर देखने मिले बट मेरी मानो तो आज के डेट में आपको RTX 3050 कम से कम खरीदना चाहिए वो अच्छी performance निकाल के देता है processor जैसे मैंने बता है i5 12450 H series का processor दिया गया RTX 3050 ये feature करता है 15.6 inches का pure IPS display दिया गया है Full HD resolution के साथ और 16GB की RAM है expand कर सकते हो फर्दर 512GB की SSD है ये भी expandable है और ये इकलोता gaming laptop है जिसमें आपको MS Office देखने मिल जाता है ये भी एक चीज है अगर इस 68000 में देखने मिले तो गाइस अच्छा combination है processor भी अच्छा है और 3050 देखने मिल रहा है ये सारे laptop है HPK जो 30,000 रुपे से लेके 17,000 के बीच में currently available है इन laptop में कोई भी confusion हो तो नीचे comment section में पूच सकते हो मैं जरूर से help करूंगा वैसे जाने से पहले एक चीज बता दूँ आप अगर laptop खरीदना चाहते हो तो ये वीडियो एक बार जरूर से check out करना इसमें हमने in general सारे laptop बताया कि कौनसे price point पर कौनसा सबसे best laptop है